इस्ट्रेंट्स विल्कम इन आपर चैनल, इस वीडियो में हम सीखने वाले है क्लास 11 सब्जेक केमिस्ट्री, युनिट नमबर 4 का यह हमारा first part है, इससे पहला हम third unit देख चुके हैं, इस युनिट में हम क्या सीखेंगे, तो इस युनिट में हम सीखने वाले है chemical bonding किस टाइब से होती है and molecule की structure किस type से बनती है ठीक है तो यह unit बहुत ही interesting है और इसमें सारी important topics आएंगे जो कि आपको future में जब भी आप chemistry पढ़ोगे तब आपको काम आएंगे तो यहाँ पर हम सबसे पहले सीखने वाले है ionic bonding इसके बाद सीखेंगे हम covalent bonding ठीक है तो ionic bonding के थूप बनते है ionic molecules किस टाइब से बनते हैं सीखते हैं यहाँ पर हमने one atom लिया है sodium का second atom लिया है यहाँ पर हमने chlorine का अब जो sodium का atom है इसमें आपको पता है atomic number कितना होता है sodium का sodium का atomic number होता है 11 ठीक है इसके first orbit में हम two electron फिल करते है second में eight और third में one electron हमारे पास बचता है total कितने होगा यह 11 यहाँ पर देखे two electrons first orbit में second वाले में eight और third वाले में one electron ठीक है अब यह जो one electron है यह sodium किसको donate कर देता है chlorine को donate कर देता है ताकि यह stable state में चला जाए ठीक है जब sodium one electron donate कर देता है chlorine को यहाँ पर यह chlorine को donate कर दिया इसने तो इसका यह जो orbit है वो हट जाता है यहां से और sodium के उपर कौन सा charge आ जाता है है यहाँ पर तो plus charge आ जाता है जब भी कोई atom one electron donate करता है तो उसके उपर one plus आ जाता है two electron donate करता है तो two plus आते है three electrons donate करते है तो three इस type से जितने electron donate करता है कोई भी atom उसके उपर उतने ही plus charge develop हो जाते है ठीक है और ऐसे ही जो atom जितने electrons लेता है उसके उपर उतने ही minus charge develop हो जाते है जैसे यहाँ पर देखिए जो chlorine है इसका अगर हम atomic number देखे तो chlorine का atomic number होता है 70 electronic configuration कैसा होगा first orbit में आपर two electron यह रहे two electron यहाँ पर second जो orbit है उसमें eight electron second वाले में eight electron दिखेंगे आपको और third वाले में इसमें आ जाएंगे seven अब यहाँ पर यह जो seven electron है अगर यहाँ पर एक electron कहीं से आ जाता है तो यहाँ पर कितने हो जाते है eight electrons इसे को हम बोलते है कि जो chlorine है इसका octate complete हो गया कोई सा भी atom हो वो अपने last orbit में eight electron लाने की कोसिस करता है ताकि वो stable हो जाए तो यहाँ पर जो chlorine है इसके last orbit में starting में आप देखें तो यहाँ पर यह seven electrons थे ठीके one electron इसने sodium से ले लिया और इसके last orbit में क्या हो गए यहाँ पर आप count करेंगे तो eight electrons आपको मिलेंगे ठीके यानि कि यह stable हो गया और इसके उपर charge कौन सा develop हो गया तो minus charge इसने one electron accept किया इसलिए इसके उपर one minus charge यहाँ पर develop हो गया अब इस type से देखें एक plus atom है दूसरा minus atom है एक दूसरे को electrostatic force के थूर अट्रेक करते है यानि कि यह जो हमारे पास ions बने एक ketion बन गया और एक anion बन गया तो यह दोनों क्या करते हैं एक दूसरे को अपनी और attract करते हैं और इनके थूर इनके बीच में एक bond बनता है और उस bond को हम बोलते है आयनिक बोन क्या बोलते है तुसे हम आइनिक बोन यानिक कि दो ions के बीच में जो बोन बनता है उसे हम बोलते हैं आइनिक बोन आइन कब बनते हैं यह हमेंसे याद रखना आप जब भी एक एटम अपना electron एक पूरी तरह से डोनेट कर देता है और दूसरा atom उस electron को accept कर लेता है तभी बनते है ions और तभी बनते है इनके बीच में ionic bond, otherwise ionic bond नहीं बनते है, ठीक है, आगे देखते हैं, यहाँ पर हमने कुछ examples ली है, आपके लिए ionic bond के, देखते है, formation of ionic bond किस types होता है, यहाँ पर अभी हमने देखा था, यह sodium और chlorine के बीच में इस types ions बनते है, और इनके बी देखे, यह एनसेल बना, तो एनसेल के एक type का ionic molecule है, यहाँ पर इसमें sodium plus ion जुड़े है, और chlorine के minus ion जुड़े है, ठीक है, आगे हम देखते हैं, यहाँ पर magnesium dichloride किस type से बनता है, यहाँ पर आप देखे, इसको zoom करके आपको अच्छे से समझाती हूँ, क्या क्या है, magnesium का 12 atomic number होता है, कितना होता है, यहाँ फर्स्ट ऑर्बिट में 2 electron, सेकेंड में 8, और लास्ट वाले में 2, यहाँ पर sequence दे रखा है, अब यह जो 2 electron है, यह chlorine को donate कर देता है, ठीक है, magnesium क्या करता है, chlorine को donate कर देता है, बट chlorine, एक chlorine के एक electron accept कर सकती है, इसलिए यहाँ पर क्या करत है, एक electron magnesium donate कर रहा है, magnesium ने total कितने electrons donate किये, तो 2, इसलिए इसके उपर 2 प्लस चार्ज आ जाता है, जो chlorine है, वो एक chlorine एक electron लिया, दूसरे chlorine ने दूसरा electron लिया, इसलिए यहाँ पर क्या किया है, माइनस 1 ही लिखा है, याने कि 2 chlorine है, और दोनों के उपर माइनस 1, माइनस 1 चार chlorine है, उसका माइनस 1 वाला आयन बनता है, और यह दोनों आपस में जूडते है, और यहाँ पर बनाते है आयनिक बोन, और इस टाइप से यहाँ पर बनता है आयनिक मॉलिक्यूल, कौन सा मॉलिक्यूल बना है, यहाँ पर तो MgCl2 का यह मॉलिक्यूल बना है, एसे ही और oxygen लिया है, oxygen का atomic number क्या होता है, 8 होता है, इसमें 1st orbit में 2 electron आते हैं, 2nd वाले orbit में 6 electron, यहाँ पर 6 electron है, इसको जो 2nd वाले orbit है, इसको अपना octet complete करने के लिए 2 electrons की और जर्वत है, तो 2 electrons किससे लिलता है oxygen, यहाँ पर magnesium से लिलता है, अब यहाँ पर देखिए, एक ही oxygen का atom लिया है, और इसके पास कितने electrons है total, outermost cell में, तो 6 electron है, 2 electrons वो magnesium से ले रहा है, इसलिए इसके last orbit में total अब 8 electrons हो जाते हैं, और इस टाइप से oxygen का जो octet है, वो complete हो जाता है, यहाँ पर देखिए, magnesium ने कितने electrons donate किये, 2, इसलिए इसके उपर क्या हो गया, 2 plus charge, oxygen ने कितने electrons accept किये, तो 2 electrons, इसलिए इसके उपर क्या है, minus 2 charge है, अब यह दोनों ions बन चुके है, इसलिए इनके बीच में, एक electrostatic force काम करता है, और इस टाइप से यह आपस में जुड़ जाते हैं, और एक molecule बना लेते हैं, तो यह था हमारे 3 examples हमने देखे, एक sodium का देखा, sodium chloride का, याने के NaCl का, दू इसरा हमने देखे, magnesium oxide का, तो इस type से हम यहाँ पर ionic bond को समझ सकते हैं, ठीक है, next topic है हमारा यहाँ पर covalent bond, तो covalent bonding किस type से होती है, देखते ही, covalent bonding में क्या होता है, कभी भी कोई भी atom, ना तो किसी को electron पूरी तरह से donate करता है, और ना है किसी से पूरी तरह से accept करता है, य यहने की बीच में रखते है, जैसे यहाँ पर देखे, आप यह hydrogen का एक atom लिया है, hydrogen में one electron होता है, one center में proton होता है, ठीक है, अब यह जो hydrogen का यहाँ पर हमने atom लिया है, इस type से हमने यहाँ पर two atoms लिये, यह one atom और second atom यह वाला है, ठीक है, अब यह दोनों ही atom क्या कर रहे है, ए एक electron मालीजे, इस hydrogen का है, दूसरा यह वाला जो electron है, वो इस वाले hydrogen का है, तो यहाँ से one one electrons की sharing करते है, center में यहाँ पर रखते है, two electrons हो जाएंगे, अब इस type से जब यह two electrons की, यहाँ पर one one electrons की sharing कर रहे है, तो इनके बीच में एक bond बनेगा, और यह जो bond है, इसी को हम बोलते है, covalent bond, क्या बोलते है, covalent bond, हिंदी में इसको बोलते है, हम सह सहीोजी bond, यह क्या कर रहे है, एक दुसरे को सहीोजी bond, इसलिए इसको सह सहीोजी bond बोलते है, इंगलिस में इसे हम बोलेंगे, covalent bond, ठीक है, जब भी यह one one electrons की sharing करेंगे, तो यहाँ पर बनता हमेंशा single bond, अगर यह two two electrons की sharing करते, two electron एक atom लेके आता, two electron दूसरा, तो यहाँ पर double bond बनता, three three electrons की अगर sharing करते हैं, तो यहाँ पर triple bond बनते हैं, तो और अच्छे सा समझते हैं, आगे structure में देखते हैं, यहाँ पर देखें, structure लिए हमने, यह carbon है, ठीक है, carbon में यह गोल गोल दिख रहे है आपको जो four electrons है इसके, यहना कि carbon के last orbit में four electrons है, इसको अपना octet complete करने के लिए, यहने आठ electron complete करने के लिए four and electrons की जरूरत है, तो यह four electrons कहाँ से आते हैं, यहाँ side से इसमें four hydrogen से जुड़ जाते हैं, और एक-एक electron की यहाँ पर sharing करते हैं, अब एक-एक electron की जब sharing करते हैं, त तो यह electron को यहाँ पर cross के form में represent किया है, यह sharing करने से क्या होता है, दोनों ही atoms का काम हो जाता है, यहाँ पर जो carbon ही, इसके last orbit में अगर आप देखे, तो यहाँ पर कितने electrons हो गए, 8 electron, ठीक है, hydrogen जो है, hydrogen का जो last orbit है, इसके पास तो पहला ही orbit होता है, यह nucleus और hydrogen में यह पहला यह orbit होता है, पहला orbit में अगर 2 electron भी मिल जाएं इनको, तो यह इनका जो orbit है, वो stable हो जाता है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, hydrogen का जो last orbit है, इसमें 2 electrons आ जाते हैं, इसलिए hydrogen भी क्या हो जाता है, यहाँ पर stable हो जाता है, और इस type से जो carbon है, वो hydrogen के साथ, 4 hydrogen के साथ sharing करके, 4 यहाँ पर bond से बनाता है, किस type से यह 4 bond मना लिए, और 4 side से यह, इस type से hydrogen से जुड़ जाता है, ठीक है, तो इस type से होती है, covalent bonding, covalent bonding हमेशा याद रखना है, यह sharing आख electron के थू होती है, नेक्स टॉपिक देखते हैं, टाइप साथ covalent bond, तो 3 टाइप के covalent bond होते हैं, mainly, इनको example से देखते हैं, कौन कौन से type है, 1st है यह आपर single covalent type, 2nd है double, और 3rd है यह आपर triple covalent bond, तो यह कैसे बनते हैं, example के थू देखते हैं, यहाँ पर single में example लिया है, fluorine का, fluorine का यहाँ पर एक molecule बनाया है, कैसे बनता है, fluorine का molecule देखते हैं, fluorine का अगर हम atomic number देखे, तो कितना है 9 है, याने कि 1st orbit में 2 electron आते हैं, 2nd orbit में यहाँ पर 7 electrons present होते, अब last orbit में यहाँ पर 7 electron है, इसको अपना octet complete करने के लिए कितने electrons की जरुवत है, तो only 1 electron की, अब 1 electron यह कहाँ से लता है, तो 1 electron यह जो fluorine है, वो इस से लिलता है, और ऐसे ही यह जो fluorine है, वो इस fluorine से 1 electron की sharing कर लेता है, याने कि दोनों ही fluorine 1-1 electrons को center में रखते हैं, यह यहाँ पर रिप्रेजेंट किया है जैसे, और sharing के थूँ यहाँ पर बनाते हैं यह single board, ठीक है, यहाँ पर देखिए, फ्लोरिन में कुछ बच्चे क्या करते हैं, बहुत सारे ऐसे dot लगा देते हैं, आसपास fluorine के, जबकि ऐसा नहीं करना, यह हमें जो dot लगे हैं, यह क्या represent कर रहे हैं, लास्ट ओर्बिट में number of electrons, तो यहाँ पर जो fluorine है, इसके लास्ट ओर्बिट में, कितने electrons होते हैं, तो seven electron होते हैं, इसलिए हमें यहाँ पर seven dot ही बनाने हैं, मन से ज़्यादा है कम नहीं बनाने, अब यह जो seven electrons है, अगर एक electron इनको कहीं से मिल जाता है, तो इनका octet complete हो जाता है, तो यहाँ पर क्या करते हैं, दो fluorines आते हैं, दोनों ही one-one electrons की यहाँ पर sharing करते हैं, और sharing के through, यहाँ पर यह single bond बनाते हैं, ऐसे ही अगर कोई atom two-two electrons की sharing करें, जैसे oxygen हैं, तो oxygen का last orbit है, इसमें total कितने electrons होते हैं, six electron होते हैं, इनको कितने electrons की requirement हैं, अपना octet complete करने के लिए, तो two electrons की, तो यहाँ पर क्या होता है, दो oxygen atoms आते हैं, और दोनो oxygen atoms two-two electrons की sharing करते हैं, आपर total four electron की sharing होती हैं, यहाँ पर देखिए, और इस टाइप से यहाँ पर इनके बीच में, oxygen, oxygen के बीच में double bond बन जाता है, ठीक है, ऐसे ही triple bond बनता है, triple bond में क्या होगा, तीन-तीन electrons की sharing होगी, nitrogen का, अगर example हम देखें, तो nitrogen की last orbit में होते हैं, five electron, इनको अपना octet complete करने के लिए, three electrons की जरुवत होती है, दोनों atoms को, three-three electrons की जरुवत है, दोनों एक दूसरे से, three-three electrons की sharing करते हैं, यहाँ पर और बनाते हैं, यहाँ पर यह फिर triple bond, nitrogen और nitrogen की बीच में, हमेशा triple bond प्रेजेंट होता है, यानिकि जो N2 का molecule है, उसमें triple bond, यानि की three covalent bonds present है, क्यों present है, क्योंकि यहाँ पर, दोनों ही nitrogen क्या कर रहे है, three-three electrons की यहाँ पर sharing कर रहे हैं, तो इस टाइप से हमने देखे, covalent और electrovalent bond क्या होते हैं, यहाँ पर recall करते हम, यह देखे, इसमें यहाँ पर क्या बता है, covalent bond और ionic bond, यह है covalent bond, covalent bond में क्या हो रहे हैं, यहाँ पर sharing हो रहे हैं, जबकि ionic bond में क्या होता है, यह जो sodium है, इसके यह orange color के electron से हैं यहाँ पर, तो एक electron इसने, यहाँ पर chlorine को donate कर दिया है, और यहाँ पर जो chlorine है, इसने one electron accept किया, इसलिए इसके उपर minus charge, sodium ने donate किया, इसलिए इसके उपर plus charge develop होता है, और इस टाइप से इनके बीच में bond बनता है, और उसे हम बोलते है, ionic bond, जबकि covalent में क्या हो रहा है, यहाँ पर sharing हो रही electrons की यह, तो यह दोनों में difference है, ionic bond में completely electrons का donation होता है, और completely electron का exception होता है, जबकि यहाँ पर covalent bond में क्या होता है, only sharing होती है, ना तो कोई electron, ना तो कोई atom पूरी तरह से electrons को donate करता है, और ना ही कोई उसे accept करता है, बस यह sharing करके बीच में center में रखते, जिस atom को जब जरुद पढ़ती electron की, तब वो ले लेते, जैसे यहाँ पर sharing के थूद यह bond मना रहे है, अगर hydrogen को electrons की जरुद पढ़ेगी, तो यह electron hydrogen के side चले जाएंगे, जब oxygen को जरुद पढ़ेगी, तो यह electron oxygen के पास रहेंगी, और इस टाइप से इन दोनों के बीच में bond रहेगा, और यहाँ पर एक molecule बनके ready हो जाएगा, तो यह थे हमारे दोनों topic, ionic bond and covalent bond, I hope आपको अच्छे सा understand हुए होंगे,